पिछले लगातार तीन से चार दिनों में यही बात निकलकर सामने आ रही कि कमलनाथ BJP जा सकते हैं, नहीं जा सकते, और दूसरी बात Nakul Nath भी जा सकते, नहीं जा सकते। तो मुझे लगता है इन तमाम अटकलों पर आ, सफाई क्या है या फिर असल में क्या होने जा रहा है। तो मध्य प्रदेश में नेता विपक्ष Umang Singhar जी मेरे साथ हैं बातचीत करने के लिए। बहुत बहुत स्वागत है आपका। बहुत दिन से चल रहा है ये, क्या है?
देखिए, मीडिया और में क्या चल रहा है आप जानते हैं, लेकिन कमलनाथ जी की तरफ से कभी ऐसा स्पष्ट नहीं आया है कि मुझे भाजपा ज्वाइन करना है। तो माननीय हमारे पूर्व मुख्यमंत्री वरिष्ठ नेता हैं और गंभीर व्यक्ति हैं और सभी विधायक उनके साथ हैं, वो कांग्रेस पार्टी के साथ है। और चूंकि उन्होंने भी कई बार मन से कहा है कि मैं इंदिरा गांधी का एक तीसरा बेटा हूं, तो वो इस सम्मान को, उस गरिमा को समझते हैं, गंभीरता को। तो ये सिर्फ अफवाहें हैं, ऐसी कोई बात नहीं है।
कुछ वक्त पहले ही अफवाहों को यूं ही बल नहीं मिलता, बहुत सारी ऐसी चीजें हुई, जो ट्विटर हैंडल है उससे भी बायो से कांग्रेस शब्द का हट जाना, इसी तरह से बातें को बल मिलता है।
देखिए, हर चीज का उतार चढ़ाव रहता है, लेकिन मुझे लगता है कि इन सब बातों पर विराम लग चुका है।
अच्छा, और ऐसा तो नहीं कि बेटे के लिए कोई नई भूमिका चाहते हैं या फिर अपनी भूमिका भी उसके साथ देख रहे हैं?
Nakul Nath जी सांसद हैं हमारे मध्य प्रदेश के, और स्वाभाविक है मध्य प्रदेश के लिए इनकी एक महत्वपूर्ण भूमिका है, तो कांग्रेस में भी उनकी महत्वपूर्ण भूमिका, मैं ऐसा समझता हूँ।
अच्छा, उमंग जी, अभी ये खबर आ रही है कि वो जिस तरह से उन्होंने चार लाख से ज्यादा कैसे या करोड़ से ज्यादा पत्रक भेजे थे राम, तो रामलला के दर्शन करने भी जो है कमलनाथ जी और उनका परिवार जा सकता है।
देखिए, इसमें कांग्रेस पार्टी ने कभी किसी को नहीं कहा है कि आप राम मंदिर के दर्शन ना करें, तो ये ऐसा नहीं, कई लोग जाते, हम भी ओरछा गए थे, हम और प्रदेश अध्यक्ष जी, तो सब में आस्था है राम को लेके, और कब कौन कब जाता ये अलग बात है, लेकिन आस्था तो है।
तो यानी उमंग जी ये साफ गारंटी दे रहे हैं कि कमलनाथ जी BJP नहीं ज्वाइन कर रहे।
स्वाभाविक है, जिस प्रकार से आप उन्होंने सब अफवाहों को पूर्ण विराम लगाया, तो, तो कमलनाथ जी ने गारंटी दी, तो स्वाभाविक है हमारी भी गारंटी है उनके साथ।
चलिए, बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। तो ये थे Umang Singhar जी, साफ तौर पर कह रहे हैं ये अफवाहें और उन पर विराम लग चुका है। अभिषेक भाई के साथ राम किंकर सिंह, आज तक के लिए।